नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। स्वागत है आप सभी का Jagu Bhaiji defence academy के यूट्यूब चैनल पर। Army ki tyari करने वाले मेरे सभी युवा भाइयों को जय हिंद जय भारत। चलिए दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज का सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Army agniveer के लिए मैथ्स का practice set। जी हाँ दोस्तों, इस practice set के अंदर हम डिस्कस करेंगे 15 question सेम उसी पैटर्न पर जिस पैटर्न पर Army के ओरिजिनल Paper में question पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना देर के आज का ये सेशन स्टार्ट करते हैं। सेशन को फटाफट भाई लाइक कर दें और सेशन को शेयर कर दें। चलिए पहला question, question नंबर एक आपके सामने है। question नंबर एक आपसे पूछा गया है, कोई व्यक्ति एक साइकिल चौदह सौ रुपए में खरीदकर पंद्रह प्रतिशत की हानि पर बेच देता है, उस साइकिल का विक्रय मूल्य क्या है? question में आपको क्या दे रखा है कि कोई साइकिल है जिसको चौदह सौ रुपए में खरीदता है, पंद्रह प्रतिशत की हानि पर उस साइकिल को बेच देता है। आपसे पूछा है कि उस साइकिल का विक्रय मूल्य क्या होगा। तो देखिए कोई भी वस्तु का मूल्य अपने आप में क्या होता है, सौ प्रतिशत होता है। पंद्रह प्रतिशत के हानि पर बेच रहा है, मतलब पिचासी प्रतिशत का मूल्य आपको निकालना है। तो चौदह सौ रुपए की साइकिल है और पंद्रह प्रतिशत की हानि हो रही है, तो मतलब पिचासी प्रतिशत का मान आपको कैलकुलेट करना है। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर देंगे, चौदह को पिचासी से मल्टीप्लाई करना है, तो चौदह पांच सत्तर का जीरो कैरी सात और चौदह आठ एक सौ बारह, एक सौ बारह और सात कितने हो गए, एक सौ उन्नीस हो गए। तो ग्यारह सौ नब्बे रुपए आपका आंसर आ जाएगा। question नंबर एक का राइट आंसर रहेगा option B. Next question, question number two. Question number two आपको दे रखा है कि रूट जीरो पॉइंट जीरो एक माइनस जीरो पॉइंट एक का मान ज्ञात करें। तो सबसे पहले आप क्या कर ले, इसको सोल्व कर लें। रूट जीरो पॉइंट जीरो एक का रूट करना है, जीरो पॉइंट जीरो एक का क्या कर ले, वर्गमूल कर दे, उसके बाद जीरो पॉइंट एक से माइनस करना है। तो सबसे पहले हम इसको सोल्व करते हैं। सबसे पहले इस संख्या के पॉइंट हटाते हैं। तो देख रहे हैं पॉइंट के बाद कितनी संख्या, दो संख्या, तो नीचे एक के बाद दो जीरो लगा दें। अब इसका रूट कर दें तो एक का रूट कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, और सौ का कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब आंसर कितना आ गया, जीरो पॉइंट एक। आगे आपको दे रखा था zero point minus zero point एक है, तो इससे माइनस करना है जीरो पॉइंट एक, तो पीछे कितना बचेगा, जीरो बचेगा। ऑप्शन ए के अंदर है। question नंबर टू का राइट आंसर रहेगा option A. Next question, question number three. Question number three आपसे पूछा है यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार तथा बी अनुपात सी छह अनुपात पांच हो तो सी अनुपात ए का कितना होगा, सी अनुपात ए कितना होगा, यह आपसे पूछा है। तो सबसे पहले क्या कर लें, अगर हम लिख सकते हैं ए अनुपात बी को क्या लिख सकते हैं, ए बटा बी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहां पर बी अनुपात सी को क्या लिख सकते हैं, बी बटा सी लिख सकते हैं। अगर इन दोनों को आपस में गुणा कर देते हैं, ए अनुपात बी और बी अनुपात सी को अगर हम गुणा करते हैं तो आप देख रहे हैं बी से बी क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, पीछे क्या बचता है, ए बटा सी। ए बटा सी का मतलब ही क्या है, ए अनुपात सी है। तो हम क्या कर देंगे, तीन बटा चार तीन बट्टा चार को गुणा कर देंगे किसके साथ, छह बट्टा पांच के साथ। अब काट दें, दो की टेबल से काट दिया, दो दूनी चार और दो तिया छह, तीन को तीन से मल्टीप्लाई करोगे नौ और पांच को दो से मल्टीप्लाई करोगे नीचे तो दस आ जाएगा। अब ये जो नौ बट्टा दस मतलब नौ अनुपात दस आया है, नौ अनुपात दस ये क्या है, ए अनुपात सी है। लेकिन question में आपसे क्या पूछा है, सी अनुपात ए पूछा है, मतलब सी अनुपात ए पूछा है। यहां पर, यहां पर क्या पूछा है, सी अनुपात ए, इसका उल्टा पूछा है, तो क्या कर देंगे, दस अनुपात नौ आपका आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए के अंदर है। Next question, question number four. Question number four आपसे पूछा है कि चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत नौ है, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। औसत का मतलब क्या होता है, बीच का नंबर होता है। यहां पर क्रमागत कितनी संख्या है, चार संख्या है। जैसे हमने मान ली कि चार संख्या ये है, पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या और ये चौथी संख्या। चार क्रमागत सम संख्या है, उनका औसत कितना दे रखा है, नौ दे रखा है। तो औसत का मतलब मैंने बताया बीच का नंबर, तो यहां पर जो नंबर होगा वो इनका औसत होगा। जब भी कोई लगातार संख्या होती है तो उनके जो बीच का नंबर होता है वही औसत होता है। तो यहां पर संख्या नौ, नौ के बाद, नौ के ठीक बाद सम संख्या कौन सी आएगी, तो नौ के बाद ठीक सम संख्या आती है दस और दस के बाद बारह। अगर हम नौ से पहले देखें तो नौ से ठीक पहले सम संख्या आठ आती है, आठ से ठीक पहले सम संख्या छह आती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ी संख्या, तो आपका आंसर होगा बारह। अगर आपसे यह पूछा जाता है कि सबसे छोटी संख्या, तो आपका आंसर होगा छह। इस question में आपसे पूछा है कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, बारह। ऑप्शन डी इस question का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number five. Question number five आपसे पूछा है कि रूट जीरो पॉइंट जीरो एक प्लस रूट जीरो पॉइंट आठ एक प्लस रूट एक पॉइंट दो एक का योग ज्ञात करें। तो सबसे पहले क्या कर ले, इनको अलग अलग सोलो कर लें। जैसे इसका रूट अलग से निकाल दें, इसका अलग से निकाल दें और इसका अलग से निकाल दें, उसके बाद तीनों को जोड़ दें। तो इसको जब हम सोलो करेंगे पहले वाले को जीरो पॉइंट जीरो एक का रूट निकालेंगे तो पहले तो इसके पॉइंट हटाएंगे तो एक बट्टा सौ लिखेंगे। अब ऊपर और नीचे दोनों तरफ क्या करेंगे, रूट करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट एक आ जाएगा, क्योंकि एक का रूट रहेगा एक, सौ का रहेगा दस, तो जीरो पॉइंट एक आ जाएगा। इसका रूट करेंगे तो इक्यासी बट्टा क्या होगा, सौ। अब ऊपर और नीचे दोनों का रूट करना है तो इक्यासी का रूट कितना हो जाएगा, नौ, क्योंकि नौ की जो वर्ग संख्या वो कितनी है, इक्यासी है, और ये सौ किसकी वर्ग संख्या, दस की, तो नौ बट्टा दस का मतलब जीरो पॉइंट नौ। इस तीसरे का निकालेंगे तो पॉइंट हटाएंगे तो एक सौ इक्कीस बट्टा सौ।
अब दोनों का रूट करना है तो 121 का कितना हो जाएगा 11, क्योंकि 11 की वर्ग संख्या 121 और ये 100 किसका, 10 का। अब ग्यारह बट्टे दस, ग्यारह बट्टे दस को क्या लिख सकते हैं, 1.1। अब इन तीनों को जोड़ दे, किस किस को, 0.1 को, 0.9 को और 1.1 को, तीनों को जोड़ना है। तो इनको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 2.1 आ जाएगा। जोड़ के दिखा देता हूं, 0.9, 1.1 और तीसरा कौन सा था, 0.1, जोड़ेंगे तो 1.2, 2.1 आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन बी इस question का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number six. Question number six आपसे पूछा है कि एक उम्मीदवार को चुनाव में 30% वोट मिले, जितने भी टोटल 100% वोट थे उसमें से कितने मिले, 30% वोट मिले, तथा वह 100 वोटों से हार गया। कितने वोटों से, 100 वोटों से हार गया। आपसे question ये पूछा है कि उस चुनाव में कुल कितने वोट मिले, उस चुनाव में कुल कितने वोट थे, टोटल 100% का मान आपसे पूछा है। तो देखिए टोटल वोट कितने होते हैं, अपने आप में 100% होते हैं। 100% में एक व्यक्ति को मिले हैं 30% और ये कौन है, हारने वाला। तो दूसरा जो जीतने वाला प्रत्याशी है उसको कितने प्रतिशत मिलेंगे, आप कहोगे सर टोटल 100% है, उसमें से एक को 30% मिला है तो पीछे बच गया 70%, वो किसको मिलेगा, जीतने वाले को मिलेगा। तो 70% वोट मिलेंगे यहां पर किसको, जीतने वाले को। अब आप देख रहे हैं ये जीतने वाला है जिसको 70% मिल रहे हैं, या हारने वाला है इसको 30% मिल रहे हैं। मैं आपसे पूछूं कि मुझे प्रतिशत के रूप में आप ये बताइए कि कितने प्रतिशत का अंतर है दोनों के बीच, तो आप कहोगे सर इसको 70 और इसको 30%, मतलब दोनों के बीच जो अंतर चल रहा है प्रतिशत के रूप में वो चल रहा है 40% का, बिल्कुल। और इसी 40% से वो क्या है, जीता है। और 40% का मान संख्या के रूप में कितना है, 100 वोट है। संख्या के रूप में मान कितना है, 100 है। तो 40% का मान हमने यहां कैलकुलेट कर लिया कि 40% का मान 100 है। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई 1% का मान क्या होगा, तो आप कहोगे सर 100 बट्टा चालीस, कोई दिक्कत नहीं, 100 बट्टा चालीस। अब आपसे question ये पूछा है कि उस चुनाव में कुल कितने वोट थे, उस चुनाव में कुल कितने वोट थे, इसका मतलब 100% का मान आपको कैलकुलेट करना है। 1% का मान हमने कैलकुलेट कर लिया, तो 100% का मान निकालने के लिए क्या कर देंगे, गुणा 100 कर देंगे। अब काट तो आपका आंसर आ जाएगा बीस दूनी चालीस, बीस पांच सौ, दो की टेबल से 100 को काट दिया 50 बार, और 50 को जब 5 से गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, 250 आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number seven. Question number seven आपसे पूछा है कि एक रेलगाड़ी 180 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही है, उसकी चाल मीटर प्रति सेकंड में बताओ। और ये question Army के Paper में कई बार पूछा गया है। चाल, दूरी और समय टॉपिक का बिल्कुल बेसिक question है, टाइप नंबर 1 का question है। इसमें कंसेप्ट आपको यह समझना है कि जब भी आपको चाल किलोमीटर प्रति घंटा में दे रखा हो, चाल अगर किलोमीटर प्रति घंटा में है और उसको कन्वर्ट करना है किसमें, मीटर प्रति सेकंड में, तो क्या करते हैं, पांच बटे अठारह से गुणा करते हैं।
और दूसरा question भी मैं आपको बता देता हूं कि अगर चाल आपको मीटर प्रति सेकंड में दे रखा हो और उसको कन्वर्ट करना हो किसमें, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो किससे गुणा करते हैं, अठारह बट्टे पांच से गुणा करते हैं। यहां पर question में क्या दे रखा है कि एक रेलगाड़ी की चाल 180 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको किसमें कन्वर्ट करना है, मीटर प्रति सेकंड में। तो मैंने आपको क्या बताया कि मीटर प्रति सेकंड में अगर कन्वर्ट करना है तो किससे गुणा करना है, पांच बट्टे अठारह से गुणा करना है। तो 180 को गुणा कर दें किससे, पांच बट्टे अठारह से। 18 की टेबल से काट देंगे कितनी बार, 180 को 10 बार, और 10 को 5 से गुणा करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 50 मीटर प्रति सेकंड आपका आंसर रहेगा, जो कि ऑप्शन डी के अंदर है। question नंबर 7 का राइट आंसर रहेगा option D. Next question, question number 8। Question number 8 अच्छा question है, समय और कार्य टॉपिक का अच्छे लेवल का question आपके सामने। ए बी से 20% अधिक कार्य कुशल है, मतलब दो व्यक्ति हैं, एक ए है एक है बी। यहां पर question में आपको यह दे रखा है कि जो ए है ये बी से 20% अधिक कार्य कुशल है, मतलब 20% अधिक कार्य कर सकता है। आगे question में आपको दे रखा है कि बी अकेला एक काम को 12 दिन में कर सकता है। बी अकेला अगर उस काम को करता है तो 12 दिन में कर सकता है। आपसे question ये पूछा है कि ए अकेला उसी कार्य को कितने समय में पूरा करेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए और बी की कार्य क्षमता निकालेंगे। ए और बी की क्या निकालेंगे, कार्य क्षमता। question में आपको दे रखा है कि जो ए है, ए है वो बी से क्या करता है, 20% अधिक कार्य करता है, मतलब बी अगर 100 करेगा तो ए कितना करेगा, 120 करेगा। अब इनको काट दो, 6 और 5, 20 की टेबल से काट दिया तो यहां पर ए की कार्य क्षमता आ गई 6, बी की कार्य क्षमता आ गई 5। इस कार्य क्षमता का मतलब क्या है कि ए एक दिन में 6 काम कर सकता है, बी एक दिन में 5 काम कर सकता है। अब question में आपको दे रखा है कि बी अकेला अगर उस काम को करता है तो भाई 12 दिन में कंप्लीट कर देता है। बी एक दिन में कितने काम कर रहा है, 5, और काम को 12 दिन में खत्म कर देता है। तो मैं आपसे पूछूं भाई टोटल वर्क कितना, क्या कुल काम कितने हैं, तो कुल काम हम निकाल सकते हैं। कुल काम कैसे निकालेंगे कि जो बी है वो 12 दिन में काम को खत्म कर रहा है, एक दिन में 5 काम कर रहा है, तो 12 दिन में कितने काम कर देगा, 60 काम कर देगा। तो टोटल काम कितने हो गए, 60। अब किससे करवाने हैं, हमें करवाने ए से। तो ए की कार्य क्षमता कितनी है, ए की कार्य क्षमता भाई साहब 6 है, तो 6 का भाग लगा दे, 60 में 6 का भाग लगाओगे आंसर कितना आ जाएगा, 10 दिन आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए इस question का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number 9। Question number 9 औसत टॉपिक का अच्छे लेवल का question है। question में आपको दिया हुआ है कि 8 पुरुषों की औसत आयु 2 वर्ष बढ़ जाती है। 8 पुरुषों की औसत आयु 2 वर्ष बढ़ जाती है।
यदि उनमें से दो पुरुषों को जिनकी आयु 21 वर्ष व 23 वर्ष है के स्थान पर दो नए पुरुषों को लिया जाता है। question समझा देता हूं पहले मैं आपको। question में आपको यह दे रखा है कि आठ पुरुष हैं जिनमें से दो पुरुष जिनका वेट, जिनका वर्ष कितना है, आयु है 21 वर्ष और 23 वर्ष, इनको अगर उनसे बाहर निकाल देते हैं और उनकी जगह दो व्यक्ति और ले आते हैं तो औसत में दो वर्ष की वृद्धि होती है। औसत में कितनी वृद्धि होती है? दो। किसकी वजह से वृद्धि हो रही है? क्योंकि जो नए व्यक्ति, दो, दो नए व्यक्ति हम शामिल कर रहे हैं पहले वालों को हटाकर, उनकी जो आयु है वो ज्यादा होगी तभी वृद्धि होगी। जी हाँ, तो पहले हमने जो हटाया है उनकी आयु एक की तो थी 21 वर्ष, दूसरे की थी 23 वर्ष, और question में आपसे पूछा है कि जो दो नए व्यक्ति आए हैं उनकी औसत आयु आपसे पूछा है, कोई दिक्कत नहीं। तो दो व्यक्ति हमने बाहर निकाल दिए 21 और 23 वाले, और इनकी जगह दो अन्य को शामिल किया, तो औसत में वृद्धि कितने की हुई? दो वर्ष की। तो टोटल कितने की वृद्धि हुई? आठ पुरुष थे, दो की वृद्धि हो गई, मतलब टोटल आठ दूनी सोलह, सोलह वर्ष की वृद्धि हो गई। अब इनको जोड़ दे और दो का भाग लगा दे, इनका योग करेंगे तो छह और तीन नौ, नौ और एक दस, दस का जीरो कैरी एक, एक और दो तीन, तीन दो पांच और एक एक छह, साठ, साठ में दो का भाग लगाएंगे, आंसर आ गया तीस वर्ष। तो जो दो नए व्यक्ति आए हैं उनकी औसत आयु कितनी रहेगी? तीस वर्ष। ऑप्शन बी इस question का राइट आंसर रहेगा। Next question, question number ten. Question number ten अच्छा question है। एक व्यक्ति बारह वस्तुएं बारह रुपए में खरीद कर, कि बारह वस्तुओं को बारह रुपए में खरीद रहा है और प्रत्येक वस्तु को एक पॉइंट पच्चीस की दर से बेच रहा है। किस दर से बेच रहा है? एक पॉइंट पच्चीस की दर से। आपसे question ये पूछा है कि सौदे में उसका प्रतिशत लाभ बताओ। आपसे पूछा है कि लाभ प्रतिशत बताओ भाई। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि बारह वस्तुओं को आप बारह रुपए में खरीद रहे हैं, तो एक वस्तु एक रुपए में खरीदी या नहीं खरीदी? जी हां बिल्कुल। एक वस्तु को बेच कितने में रहे हो? यहां पर एक वस्तु का मूल्य, क्रय मूल्य तो एक रुपए हो गया, बेच कितने पर रहे हो आप? एक पॉइंट पच्चीस पर, एक पॉइंट पच्चीस रुपए पर बेच रहे हैं। तो आप देख रहे हैं एक वस्तु पर कितना लाभ हो रहा है? पच्चीस पैसे का। एक वस्तु पर पच्चीस पैसे का लाभ हो रहा है, लेकिन क्रय मूल्य क्या है? दो पैसे, और प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए क्या कर देंगे? सौ से गुणा, आंसर कितना आ जाएगा? पच्चीस प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा। इस question को आप ऐसे भी कर सकते हैं कि पच्चीस पैसे का प्रॉफिट हो रहा है एक वस्तु पर, और एक वस्तु का क्रय मूल्य एक है, और प्रतिशत में कन्वर्ट करने के लिए सौ, तब भी आपका आंसर कितना आएगा? पच्चीस प्रतिशत ही आपका आंसर आने वाला है। Next question, question number ten discuss, sorry eleven discuss करते हैं। टेन का आंसर रहेगा भाई ऑप्शन डी इस question का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट question आपके सामने है question number eleven. Question number eleven आपसे पूछा है, अच्छा question है ये भी। एक सौ बीस का पच्चीस प्रतिशत प्लस तीन सौ अस्सी का चालीस प्रतिशत बराबर छह सौ सैंतीस का कितना होगा? दो बट्टा सात या एक बट्टा सात या चार बट्टा सात या तीन बट्टा सात। अच्छा question है भाई, अगर आप ऐसे 50 practice set लगा लेते हैं तो जब भी आप army का Paper देने जाएंगे तो 15 में से 12 प्लस question आपके सही कंफर्म होने वाले हैं। तो इस question को सोल्व करते हैं, 120 का 25%। तो सबसे पहले तो आप क्या कर लें, 120 का 25% कैलकुलेट कर लें। तो 120 का 25% हम कैलकुलेट करते हैं, 25% का साइन हटाने के लिए बट्टा 100, तो 25 की टेबल से काट दिया 100 को 4 बार और 4 की टेबल से काट दिया 120 को 30 बार, तो इसका आंसर आ गया 30, कोई दिक्कत नहीं। अब 380 का 40% कैलकुलेट कर लें तो 380 बट इंटू 40 बट्टा क्या रहेगा, 100 रहेगा। इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, इस जीरो से ये जीरो कैंसिल। 38 को 4 से गुणा करना है तो आठ चौके बत्तीस का दो केरी तीन, चार तिया बारह और तीन पंद्रह, एक सौ बावन। तो इसका 380 का 40% कितना आ गया, एक सौ बावन। 120 का 25% कितना आ गया, 30 आ गया। इन दोनों का योग करेंगे हम, एक सौ बावन में 30 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बयासी। एक सौ बयासी बराबर छह सौ सैंतीस का। अब देखिए आप सभी ऑप्शन में नीचे कितना है, 7 है, तो नीचे तो यहां पर 7 ही रहेगा। देखना यह है कि यहां पर क्या आएगा। 7 की टेबल से 637 को काट दो, सात नहीं में तिरसठ, सात एकम सात, इक्यानवे को किससे गुणा करें कि एक सौ बयासी आ जाए। इक्यानवे को किससे गुणा करें कि एक सौ बयासी आ जाए, तो 2 से गुणा करने पर एक सौ बयासी आ जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, 2 से गुणा करने पर एक सौ बयासी आएगा। तो यहां पर क्या रहेगा, दो बट्टा सात आपका आंसर रहेगा, जो कि ऑप्शन ए के अंदर है। Question नंबर 11 का राइट आंसर रहेगा option A. Next question, question number 12। Question number 12 आपसे पूछा है कि एक शहर की जनसंख्या 10,000 है, कोई शहर है जिसकी जनसंख्या कितना है, 10,000 है। प्रथम वर्ष 10% की, दूसरे वर्ष 20% तथा तीसरे वर्ष 50% बढ़ती है। 3 वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी? एक शहर की जनसंख्या कितना दे रखा है, 10,000। पहले वर्ष 10% की वृद्धि, दूसरे वर्ष 20% की और तीसरे वर्ष 50% की वृद्धि होती है। आपसे पूछा है कि 3 वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी। तो वर्तमान में शहर की जनसंख्या कितनी है, 10,000 है, और ये अपने आप में क्या है, 100% है। पहले वर्ष कितनी बढ़ रही है, 10%, मतलब बढ़ने के बाद कितनी हो जाएगी, 110%। तो हम डायरेक्टली क्या कर लेंगे, 10,000 का 110% कैलकुलेट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब ये जो जनसंख्या है ये अगले साल अपने आप में 100% रहेगी, इसके ऊपर वृद्धि होगी कितने की, 20% की। तो वृद्धि के साथ जनसंख्या निकालेंगे तो हम कितने प्रतिशत का मान निकालेंगे, 120% का।
यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब तीसरे वर्ष वृद्धि हो रही है कितने, कितने प्रतिशत की, 50% की, तो 150/100, इसको कैलकुलेट कर ले, आपका आंसर आपके सामने होगा। तो दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, इन दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, इन दो जीरो से एक ये जीरो और एक ये जीरो कैंसिल कर दिया। अब मल्टीप्लाई करना है किसको किससे, 110 को 12 से, जो आंसर आए उसको 15 से। तो पहले 15 को 12 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह दूनी सॉरी पंद्रह दूनी तीस का जीरो कैरी तीन, पंद्रह एकम पंद्रह और तीन अठारह, एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, 110 के साथ, कितना आ जाएगा one nine eight double zero, उन्नीस हजार आठ सौ आपका आंसर रहेगा, जो कि ऑप्शन सी के अंदर है। question नंबर 12 का राइट आंसर रहेगा option C. Next question, question number 13। दोस्तों इस सेशन के अंदर हम 15 question डिस्कस करने वाले हैं, सेम उसी पैटर्न पर जिस पैटर्न पर Army के ओरिजिनल Paper में question पूछे जाते हैं। अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है और सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट सेशन को लाइक कर दें, और क्लास खत्म होने के बाद Army ki tyari करने वाले कम से कम एक भाई को सेशन शेयर जरूर करोगे। नेक्स्ट question, question नंबर 13 आपके सामने है। question नंबर 13 आपसे पूछा है, यदि x बराबर एक बटा तीन वाई और y बराबर एक बटा दो जेड है तो x अनुपात y अनुपात z क्या होगा। तो सबसे पहले अपने को क्या करना होगा, यहां से x अनुपात y निकालना होगा, यहां से y अनुपात z कैलकुलेट करना होगा। तो यहां पर देखिए ये y किसमें गुणा में है, अगर इस तरफ भेजे तो किसमें चला जाएगा, भाग में, मतलब x बट्टा y, x बट्टा y बराबर क्या हो जाएगा एक बट्टा तीन। इसी का मतलब क्या है, x अनुपात y कितना आ गया, x अनुपात y आ जाएगा एक अनुपात तीन। यहां से इस z को इस तरफ भेजेंगे तो भाग में चला जाएगा, मतलब यहां से y अनुपात z कितना आ गया, एक अनुपात दो आ गया। अब अपने को निकालना है x अनुपात y अनुपात z का मान, तो x, y और z को आप अरेंज कर लें ऐसे। X अनुपात y कितना दे रखा है, एक अनुपात तीन, तो x के नीचे आपको एक लिखना है, y के नीचे आपको तीन लिखना है। तो x के नीचे एक लिख दिया, y के नीचे तीन लिख दिया। अब आ जाओ दूसरी लाइन में, दूसरी लाइन में क्या करना है आपको, यहां पर रहेगा तीन, y का मान क्या है एक है और z का मान क्या है दो है, तो y के नीचे आप क्या लिख दें, एक लिख दें, और z के नीचे कितना लिखते हैं, दो लिख दें। अब आप देख रहे हैं यहां पर दो खाली जगह है, एक तो ये खाली जगह है और एक ये खाली जगह है। खाली जगह पर कब्जा कौन करेगा, कब्जा करेगा भाई पड़ोसी। तो यहां पर खाली जगह है, इसका पड़ोसी कौन है, ये तीन है, तो यहां पर कौन आएगा, तीन आएगा, और यहां पर क्या आएगा, एक आएगा। यहां पर तीन और यहां पर एक। अब इनको मल्टीप्लाई कर दें, एक को एक के साथ करेंगे एक, तीन को एक के साथ करेंगे तीन, और तीन को दो से करेंगे छह, मतलब एक अनुपात तीन अनुपात छह आपका आंसर रहेगा। ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। अगर question समझ में आ गया तो सेशन को फटाफट लाइक कर दे भाई। Next question, question number 14। Question number 14 औसत टॉपिक का question है, बहुत ही अच्छे लेवल का question.
जितने भी question में इस सेशन के अंदर हम डिस्कस कर रहे हैं सभी के सभी question अच्छे लेवल के हैं। question नंबर 14 आपसे पूछा है किसी टीम के 12 खिलाड़ियों की औसत आयु 25 वर्ष है। question में क्या दे रखा है कि 12 खिलाड़ियों की जो औसत आयु है वो 25 वर्ष है। यदि कप्तान की आयु भी शामिल कर ली जाए तो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है। भाई 12 खिलाड़ी है, उनकी औसत आयु कितना दे रखा है, 25 वर्ष दे रखा है। जैसे ही कप्तान की आयु को आप शामिल करते हो तो औसत कितना बढ़ जाता है, एक वर्ष बढ़ जाता है। question में आपसे क्या पूछा है भाई, कप्तान की आयु आपसे पूछा है। क्या पूछा है, कप्तान की आयु। तो देखिए पहले 12 खिलाड़ी थे और उनकी औसत आयु कितनी थी, 25 वर्ष। तो क्या हम इन 12 खिलाड़ियों की आयु का योग निकाल सकते हैं? जी बिल्कुल निकाल सकते हैं। योग निकालते कैसे हैं, औसत को संख्या से गुणा करते हैं। योग कैसे निकालते हैं, योग निकालने का फॉर्मूला है औसत गुणा संख्या। औसत को किसके साथ गुणा करना है, संख्या के साथ गुणा करना है। औसत यहां पर 25 है, संख्या 12 है, तो 25 को 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 12 पांच साठ का जीरो कैरी छह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और छह तीस, तो इनका योग कितना आ गया, 30 वर्ष आ गया। इनका योग कितना आ गया, 30 वर्ष। अब देखिए कप्तान की आयु शामिल करेंगे, जैसे हम कप्तान की आयु शामिल करेंगे तो इनकी संख्या कितनी हो जाएगी, पहले ये 12 थे, अब कितने हो जाएंगे, 13। तो अब संख्या 13 है, औसत एक बढ़ जाता है, तो पहले कितना था 25, एक बढ़ने के बाद कितना हो जाएगा 26, तो अब औसत हो गया 26। 26 को 13 से गुणा करेंगे तो हम क्या आ जाएगा, इन 13 की कुल आयु आ जाएगी। तो 26 को 13 से गुणा करते हैं, तेरह छिके अठहत्तर का 8, केरी 7, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस और 7 33, तो 338 आ गया। अब यहां पर देखिए अंतर कर देते हैं, ये जो आप 13 देख रहे हैं, 13 का योग कितना है, 338 है, और 12 व्यक्तियों का औसत आयु जो कुल आयु है वो कितनी है, 300। तो 338 से जैसे हम 300 माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 38 वर्ष। और ये 38 वर्ष किसकी आयु आएगी, ये आएगी भाई कप्तान की। अगर question समझ में आ गया तो फटाफट कमेंट करके बता दे कि हाँ सर question समझ में आ गया। नेक्स्ट question डिस्कस करते हैं, question नंबर 15। आज के सेशन का लास्ट question आपके सामने है, question नंबर 15। रूट बारह प्लस रूट बारह प्लस रूट बारह प्लस कंटिन्यू चल रहा है। इसका आंसर सोल्व करना हो तो जब भी ऐसा question आ जाए तो इस 12 को ऐसे तोड़ना है, इस 12 को ऐसे तोड़ना है कि एक एन रहे, एक संख्या एन रहे तो दूसरी एन प्लस वन रहे, मतलब एक संख्या कोई भी हो लेकिन दूसरी संख्या उससे एक प्लस होना चाहिए। तो 12 को ऐसे तोड़ेंगे तो हम लिख सकते हैं तीन इंटू चार लिख सकते हैं, और ये जो बड़ा नंबर होता है यही इसका क्या रहता है, आंसर रहता है। ऑप्शन सी इस question का राइट आंसर रहेगा। तो आज के सेशन में हमने Army के ओरिजिनल Paper में जिस टाइप के question पूछे जाते हैं सेम उसी टाइप के question डिस्कस किए हैं। 15 में से आपके कितने question सेम है कमेंट करके जरूर बताओगे। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट करना है। सेशन अगर अच्छा लगा है तो भाई Army ki tyari करने वाले कम से कम एक भाई को सेशन शेयर जरूर करोगे। उम्मीद करता हूं कि आज का सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। अब आपको मैं बता देता हूं कि अगर आप Army agniveer bharti 2022 की तैयारी कर रहे हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर है seven three double zero one double three one double zero, इस नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं और व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आप टेलीग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम नंबर, टेलीग्राम पर आप सर्च करें Jagu Bhaiji defence academy, आपको एक ग्रुप मिल जाएगा, उस ग्रुप में आप ज्वाइन हो सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज का सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगा तो जाते जाते सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दें। मिलते हैं एक नेक्स्ट सेशन में एक जोश और जुनून के साथ। जय हिंद, जय भारत।